नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme Naso 50 vs Realme C35 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Naso 50 में 6.46 इंच जबकी Realme C35 में 6.47 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है Width की बात करें तो Nazo 50 में 2.97 इंच जबकि Realme C35 में 2.98 इंच की Width मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो Nazo 50 में 0.33 इंच जबकि Realme C35 में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Nazo 50 में 194 ग्राम्स जबकि Realme C35 में 189 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Ips LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.6 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन नाजो 50 में 1080 by 2412 और Realme C35 में 1080 by 2408 मिलता है स्क्रीन टू बोडी रेशियो नाजो 50 में 84.88 प्रतिशत जबकि Realme C35 में 84.62 प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आइडेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही 400 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के आन्य फीचर्स यानि विशेशताय की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो नाजो 50 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है और Realme C35 की बात करें तो इसमें भी हमें 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो दोनों phone में 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं हाड़वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफोर्मेशन देखते हैं हाड़वेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो, Nazo 50 में Mali G57MC2 जबकी Realme C35 में Mali G57MP1 मिलता है। चिप सेट की बात करें तो, Nazo 50 में Mediatek Helio G96 और Realme C35 में Unisoc T616 मिलता है। बात करें RAM की तो, Nazo 50 में 2 वैरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 4GB 6GB की रेम मिलती है जबकी Realme C35 में 2 वैरियंट देखने को मिलता है। जिसमें 4GB 4GB रेम मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों फोन में सेम ही दो वैरियंट देखने को मिलता है। और दोनों फोन में सेम ही 64GB 128GB की storage मिलती है। expandable memory की बात करें तो, Nazo 50 में अप्टू 256GB जबकी Realme C35 में अप्टू 1TB है। operating system दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है। बाटरी की बात करें तो, दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है। अईए अब main feature को देखते हैं। colors की बात करें तो, दोनों फोन में सेम ही, दो colors option देखने को मिलते हैं। सब information देखने के बात करें प्राइस की तो, Nazo 50 में दो variant देखने को मिलते हैं। जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 12,999 रूपीज, 6GB RAM 128GB Storage के साथ 15,499 रूपीज में मिल जाता है। वही अगर बात करें Realme C35 की तो, उसमें दो variant देखने को मिलते हैं। जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 11,999 रूपीज, 4GB RAM 128GB Storage के साथ 12,999 रूपीज में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो, Realme Naso 50 में 7,5 और 1, नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें Realme C35 की तो, उसमें 8,5 और 6, नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है result की तो, डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है। में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, फ्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं। पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Oppo A53 2020 है, दुसरा Oppo F17 Pro है, तीसरा Realme Nazo 20 है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Infinix Hot 10 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना